Hey guys, welcome to my YouTube channel my smart banking में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस, मैं इस वीडियो में आप सभी को Axis Bank के बारे में बताऊंगा, जो कि Axis Bank एक नया फैसिलिटी को लॉन्च किया है wear N पे के नाम से। तो ये क्या है इस वीडियो में पूरा डिटेल में बताऊंगा, इसमें आपको क्या बेनिफिट्स मिलता है, इसका क्या फीचर्स है और इसमें आपको कितना फीस एंड चार्ज पेमेंट करना पड़ेगा, ये सारा डिटेल्स वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसे ही आपको वीडियोज मिलती रहे। बैंकिंग से कोई भी अपडेट आती है या फिर Telecom इंडस्ट्री से, तो हम सबसे पहले चैनल पर आपको प्रोवाइड करने का कोशिश करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर मैं रिसेंटली आपको जैसे कोरोना पेंडेमिक आया था तो उसके दौरान लोगों का काफ़ी डिमांड बढ़ गया था यहाँ पर Contectless Transaction के लिए। तो इसी को देखते हुए Axis Bank ने wear N पे के नाम से लॉन्च किया है, जिसमें आपको यहाँ पर Contectless Transaction देखने को मिल जाती है। तो इस फैसिलिटी में आपको यहाँ पर बेनिफिट्स ये मिलती है, जैसे आप कहीं पर जाते हैं शॉप या फिर मॉल में, तो वहाँ पर आप बिना टच किए हुए वहाँ पर आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, Contectless Transaction. तो इस फैसिलिटी में आपको यहाँ पर तीन वेरिएंट का डिवाइस लॉन्च किया है Axis Bank ने। फर्स्ट में आपको रिस्ट बैंड मिल जाएगा, जो कि एक बैंड आएगा जो कि आप हाथ में पहन सकते हैं और उसे आप Contectless Transaction कर सकते हैं। जो इसका सेकेंड डिवाइस आया है की चेन, इससे भी आप Contectless Transaction कर सकते हैं। और जो थर्ड इसका है डिवाइस वो है आपको वॉच, जो आप अपने हाथ में पहनकर किसी भी शॉप या फिर मॉल में Contectless Transaction कर सकते हैं बिना टच किए हुए। तो चलिए मैं इसका आपको फीचर्स और बेनिफिट्स बताता हूँ और चार्जेस की आपको कितना इसमें पेमेंट करना पड़ेगा। तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर Axis Bank का ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका हूँ और आप ये भी देख सकते हैं यहाँ पर wear N पे लिखा हुआ है। मैं इसमें आपको बता दूं कि आरबीआई के नया गाइडलाइन के अकॉर्डिंग यहाँ पर अप टू 2000 तक Contectless Transaction कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर जो रिसेंटली अपडेट आया है आरबीआई के थ्रू, तो यहाँ पर अब 5000 तक आप Contectless Transaction कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर क्विक Contectless पेमेंट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको एक्टिवेशन बेनिफिट्स भी देखने को मिल जाती है। और मैं अब वीडियो के आगे बताऊंगा कि क्या आपको एक्टिवेशन बेनिफिट्स मिलने वाला है और यहाँ पर साथ ही साथ आपको एसवर्ड कैशबैक भी मिलेगा। तो यदि आप इस डिवाइस के थ्रू अगर किसी भी मॉल या फिर दुकान में ट्रांजैक्शन करते हैं तो उस केस में आपको यहाँ पर एसवर्ड कैशबैक देखने को मिल जाती है। तो साथ ही साथ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि इसको अप्लाई करने के लिए आप सिंपल सा Axis Bank के मोबाइल बैंकिंग से कर सकते हैं या फिर आप नेट बैंकिंग से कर सकते हैं या फिर आप ब्रांच में जाकर Axis Bank के कोई भी ब्रांच में जाकर आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको बता देता हूँ इसका बेनिफिट्स। तो बेनिफिट्स मैं आपको ऊपर बता चुका हूँ कि इसमें क्या बेनिफिट्स देखने को मिल जाती है। तो चलिए अब मैं आपको फीस एंड चार्ज बताता हूँ कि इसमें आपको कितना फीस पेमेंट करना पड़ेगा। तो जो इसमें फीस पेमेंट करना पड़ेगा फ्रेंड्स, जैसा कि देख सकते हैं आप, इंश्योरेंस फी यहाँ पर सात सौ पचास रुपीज़ दिया गया है। आपको यहाँ पर एनुअल फी 500 देना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर आप इस डिवाइस को रिप्लेस करवाते हैं तो यहाँ पर आपको सात सौ पचास रुपीज़ देना पड़ेगा। और यहाँ पर डेली परचेज लिमिट दिया गया है एक लाख तक। और यहाँ पर फ्रॉड कवर आपको 100 परसेंट का परचेज लिमिट मिलेगा, यानी आपके साथ किसी भी तरह का फ्रॉड हो जाता है तो उस केस में आपको यहाँ पर 100 परसेंट का कवर मिल जाएगा। तो अब बात कर लेते हैं इसको कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं नेट बैंकिंग थ्रू या फिर मोबाइल बैंकिंग के थ्रू। तो चलिए वीडियो के साथ बने रहें। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर एक्टिवेशन बेनिफिट्स बताऊंगा, यहाँ पर ऑन गोइंग बेनिफिट्स बताऊंगा और यहाँ पर आपको डाइनिंग बेनिफिट्स में कितना का बेनिफिट्स मिल जाती है और यहाँ पर आपको फ्रॉड लाइबिलिटी कवर जो कि मैंने आपको वीडियो में पहले बता दिया हूँ। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर एक्टिवेशन बेनिफिट्स बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप जब भी इस कार्ड को इशू करवाते हैं तो 30 दिन से पहले आपको यहाँ पर तीन ट्रांजेक्शन करना होगा। Contectless Transaction यहाँ पर तीन ट्रांजेक्शन करना होगा, जिसमें आपको यहाँ पर 10 परसेंट का कैशबैक मिलेगा अप टू सौ रुपीज़ तक। तो इस बात को आप ध्यान में रखिएगा, मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। तो यदि आप इस डिवाइस को इशू करवाते हैं उसके विद इन तीस डेज के अंदर इसमें आपको यहाँ पर तीन ट्रांजेक्शन करना होगा, तभी आपको यहाँ पर 100 परसेंट का कैशबैक मिलेगा अप टू सौ रुपीज़ तक। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर ऑन गोइंग बेनिफिट्स के बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है ten percent cashback on your fifth transaction every month, यदि आप प्रत्येक मंथ यहाँ पर फाइव ट्रांजेक्शन करते हैं तो यहाँ पर आपको टेन परसेंट का कैशबैक देखने को मिल जाती है। तो चलिए अब मैं आपको डाइनिंग बेनिफिट्स के बारे में बताता हूँ। तो यहाँ पर लिखा गया है up to twenty percent off at चार हज़ार पार्टनर रेस्टोरेंट। इसका जो Axis Bank का जितने ही पार्टनर रेस्टोरेंट है उसमें आपको यहाँ पर अप टू ट्वेंटी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स फ्रॉड लाइबिलिटी कवर में आपको यहाँ पर सौ परसेंट का परचेज लिमिट मिल जाता है। यदि आपके साथ कोई फ्रॉड होता है तो उस केस में आपको यहाँ पर सौ परसेंट का परचेज लिमिट मिल जाएगा, आपको पूरी तरीक़ा से कवर मिल जाएगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर कैसे मोबाइल बैंकिंग के थ्रू आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर मोबाइल बैंकिंग सबसे पहले आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको सिंपल सा डेबिट कार्ड एंड सर्विस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेट या फिर रीसेट पिन का ऑप्शन होगा, उसके बाद आपको यहाँ पर सेट या रीसेट पिन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर select your wear N pay device number यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद सिंपल सा आपको फोर डिजिट पिन दे देना है। उसके बाद आपको सिंपल सा एम पिन इंटर करके कंफर्म कर देना है।
तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपके पास मोबाइल बैंकिंग होगा Axis Bank का, तभी यह मतलब कि बेनिफिट्स ले सकते हैं, क्योंकि ये Axis Bank यूजर के लिए है। तो चलिए मैं आपको अब बताता हूँ कि आप नेट बैंकिंग के थ्रू कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको सिंपल सा Axis Bank के इंटरनेट बैंकिंग को आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको सिलेक्ट करना है wear N pay device number select कर लेना है। उसके बाद आपको सिंपल सा अकाउंट वाले ऑप्शन में जाना है। वहाँ पर आपको माई डेबिट कार्ड का ऑप्शन नजर आएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद वहाँ पर आपको इनेबल करने को कहेगा Contectless मोड को, वहाँ पर आपको सिंपल सा इनेबल कर देना है। इनेबल करने से क्या होगा कि आपका जो Contectless Transaction इनेबल्ड हो जाएगा। उसके बाद आप इस डिवाइस के थ्रू किसी मॉल में या फिर किसी भी दुकान में आप Contectless Transaction बड़े ही आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ ये छोटी सी अपडेट जो कि Axis Bank की तरफ से आई थी मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया हूँ। तो इसी तरह सपोर्ट बनाए रखें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उन लोगों को इस ये सब के बारे में पता चलते रहे। जैसे बैंकिंग से रिलेटेड या फिर Telecom इंडस्ट्री से रिलेटेड कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको सबसे पहले प्रोवाइड करने का कोशिश करता हूँ। और फ्रेंड्स अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी आपको इंक्वायरी होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई देने का ज़रूर कोशिश करूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं फिर किसी नए इंटरेस्टिंग और अपडेट के साथ। तब तक के लिए good bye, God bless you.